तो मेरी एक रचना पढ़ते पढ़ते एक बार मेरे हजबर ने मुझसे पूछा कि तुम हमेशा ही स्त्रीयों के बारे में इतना लिखती हो पूरुशों के बारे में तुम्हारे क्या खयाल है क्या सोचती हो तुम उनके बारे में तो उसी के जवाब में मैंने ये कवीता हाँ यह पुरुष है प्यार जताने का इनका अलग ही तरीका होता है कभी डाटते हैं कभी गुसा करते हैं कभी हुक में चलाते हैं तो कभी कभी रौब भी जमाते हैं सीधे-सधे कोई बात ये बताते नहीं फिक्र हमारी सबसे ज़ादा करते है पर प्यार से कभी जटाते नहीं शुक्रिया हाँ ये पुरुष है दफ्टर और घर को लंबी उम्रे तक बालेंस करते है हालातों से ये भी लडते है कभी मां को कह नहीं पाते कभी बीबी को कहना नहीं चाहते और नाराजगी दोनों से ही सहते वैसे तो ये निडर है वैसे तो ये निडर है पर रिष्टो को खोने के डर से अक्सर ये डरते है हाँ, ये पुरुश है थैंक्यू, शुक्रिया बातों में सकती, कांधों में मजबूती और सीना फॉला दी रखता है, पर आंगन से जब उठती है डोली, सबसे ज़्यादा यही रोता है हाँ, यह पुरुष है, बच्चों से लेके बुजर्ग तक की जिम्मेदारिया यह उठाते है, ऐसा नहीं, ज्यादा तर लोगों को लगता है कि औरत ही सेक्रिफाइस करती है शादी के बाद अपनी जीवन में, पर ऐसा नहीं है, मेरे हिसाब से, जहां तक मेरी सोच है, पुर उसके साथ-साथ माता-पिता की जिम्मेदारिय भी होती है, कभी-कभी बच्चों की फीस आ जाती है, कभी बीवी की जिम्मेदारिया भी होती है, सामाजिक खर्चे भी होते हैं, तो वो लोग नहीं कर पाते हैं, तो उसी से जूड़े हुए मैंने यह लिखा है, कि बच्च जब भी कोई मुसीबत आती है, परिवार से पहले इन से टकराती है, अरे कुछ नहीं होगा, चिंता छोड़ो और सोजाओ मैं हूँ ना, कहके सब को सुलाते हैं, और फिर वही चिंता में खुद को पूरी राज जगाते हैं। यह पुरुष है, जिन्दगी भर परिवार के लिए जीता है, आदी से जादा जिन्दगी गर के बाहर यह जीता है, लोन के कर्ज और सामाजिक फर्ज में एक उम्र गुजर जाती है, खुद के लिए यह भी कहां लगातार जीता है। पिता, पती, भाई या दोस्त, इसका हर रूप निराला है, कभी ना कभी किसी ना किसी ने, हमें हर वक्त हर दम संभाला है।